नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे Divya gharelu upchar यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम आप सभी के बीच लेकर आए हैं चिरचिटा। मैं आज इसी से होने वाले फायदों के बारे में आप सभी को बताऊंगा, क्योंकि यह चिरचिटा का पौधा हमारे मानव जीवन के लिए इतना काम की चीज़ है कि बड़े से बड़े रोग इसके आगे बिल्कुल दूर रहता है। दोस्तों, इस चिरचिटा को कई जगहों पर अपमार्ग, latjira, chichira के नाम से भी लोग जानते पहचानते हैं। अगर आप और किसी नाम से जानते पहचानते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं डेली हेल्थ से जुड़ी जानकारियां लेकर आते रहता हूं। दोस्तों, इस चिरचिटा के पत्तों से लेकर इसके बीज, जड़, तना सभी बहुत ही काम आता है। अगर इसके बीजों को दूध में डालकर खीर बनाकर आप खाते हैं तो आप बिना कुछ खाए पिए 15 से 20 दिनों तक रह सकते हो। इसके अलावा अगर आप इसके तने को लेकर दातुन प्रतिदिन सुबह शाम करते हो तो आपके दांतों से जुड़ी समस्या जैसे कि दांतों में पीलेपन, दांतों का हिलना, दांतों से खून आना, दांतों में पायरिया का होना बिल्कुल रूप से दूर हो जाता है। अगर आपको बिच्छू डंक मार देता है या कोई जहरीला कीड़ा काट देता है तो आप इसके जड़ को बारीक पीसकर बिच्छू डंक मारे वाले स्थान पर लगाते हैं तो महज कुछ ही देर में जहर बिल्कुल रूप से उतर जाता है। अगर इसके पत्तों को बारीक पीसकर इसका लेप घाव, फोड़े, फुंसी पर लगाते हैं तो घाव बहुत ही जल्द भरता है। अगर आपको पेट में नारा की समस्या हो गई है और आपका पेट से हवा नहीं खुल रहा है तो आप इस चिरचिटे के जड़ को किसी काले धागे में बांधकर अपने कमर में बांधते हैं तो नारा कुछ ही देर में बिल्कुल रूप से खत्म हो जाएगा और आपको काफ़ी राहत मिलेगा। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।